दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो लाइक बटन पे क्लिक कीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन भी दबाइए और उसके साथ वो बाजू में जो बेल आइकॉन है उसको क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट हमेशा मिलती रहे। Hello everyone, welcome to my channel. So मेरा नाम है Harshal Mudiraj और आज मैं आपको बताऊंगा कि पर्सनली मैं क्या सोचता हूं कि कौन है जो सबसे एस्थेटिक mr Olympia रह चुके हैं। सो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं और ये जो बॉडी बिल्डर आप देख रहे हैं इस वक्त, frank zane मेरे ख्याल से सबसे एस्थेटिक और सबसे बेस्ट mr Olympia winner है। और इसका रीज़न ये भी है क्योंकि मुझे एस्थेटिक जो बॉडी बिल्डर्स हैं वो ज़्यादा पसंद आते हैं और जो सीयर मैस मॉन्स्टर्स होते हैं और जो सिर्फ साइज़ के पीछे भागते हैं उनमें मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता। एंड I hope आप भी यही सोचते होंगे। सो ये वीडियो आप देख रहे हैं ये बहुत ही पुरानी वीडियो है। ये वीडियो शूट हुई थी 1983 mr Olympia में। frank zane ये इस olympia में जीत तो नहीं पाए थे लेकिन उनकी जो प्लेसिंग्स है वो ड्रॉप ज़रूर हुई थी। तो इनकी जो बेस्ट रैंकिंग्स आई थी mr Olympia में वो थी 1977, 1978 और 1979। So 3 time consecutive Mister Olympia competitions Frank Zane ने जीत लिए हैं। और ये 1983 वाली posing देख के आप पता ही सकते हैं कि 1979 और जब अपने हे डेज में जब frank zane होंगे तो कितने एस्थेटिक और कितने रिप्ड होंगे। आप देख सकते हैं frank zane कोई मैस मॉन्स्टर नहीं थे या बहुत मसल साइज इनका कुछ ज़्यादा नहीं था, लेकिन एस्थेटिक्स की बात करें तो आप देख रहे हैं कि इनकी जो वेस्ट लाइन है और इनका जो we taper है और इनकी जो मिड सेक्शन है, इस तरह का मिड सेक्शन हमें देखना है आज के बॉडी बिल्डर्स में। सो हाल ही में आपने देखा था कि न्यूयॉर्क प्रो हुआ था और वहाँ पे बहुत लोगों ने कमेंट किया कि सिर्फ शीयर साइज़ देखने को मिला लेकिन कंडीशनिंग और जो वैस्कुलरिटी और जो वेस्ट लाइन होनी चाहिए थी वो नहीं दिख रही थी। जो वहाँ पे बॉडी बिल्डर्स कम्पीट कर रहे थे वो ऑलमोस्ट 3 वीक्स आउट लग रहे थे अपने कंपटीशन से। सो आज जिस तरीके से और जिस डायरेक्शन में bodybuilding जा रहा है, मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि ये था bodybuilding back in the days, जब Arnold, Franco Columbu, Sergio Oliva, Serge Nubret, Ed Corney, Robbie Robinson जैसे लेजेंडरी बॉडी बिल्डर्स कम्पीट किया करते थे, समीर बनूत। सो इस लेवल की bodybuilding उस ज़माने में हुआ करती थी और काश हमें ऐसे ही बॉडी बिल्डर्स आज देखने मिल जाए। ये कोई देख सकते हैं आप, मैस मॉन्स्टर तो थे नहीं लेकिन फिर भी 3 टाइम mr Olympia जीत इन्होंने लिया था। सो मुझे बहुत दुख होता है कि कैसे bodybuilding इंडस्ट्री ने अपना एक डायरेक्शन शिफ्ट कर लिया है और आज जो बॉडी बिल्डर्स हमें देखने मिलते हैं वो इस लेवल की कंडीशनिंग और इस लेवल का सेपरेशन और इतनी अच्छी मिड सेक्शन और इतनी अच्छी वेस्कुलरिटी और इतनी अच्छी posing रूटीन नहीं ला सकते। मैं आज के बॉडी बिल्डर्स को डिसरिस्पेक्ट नहीं करता हूँ, उनको करना ही होता है क्योंकि आज का जो सीनेरियो बन चुका है bodybuilding में, इसके लिए उनको उसी तरीके से अपनी बॉडी को बनाना पड़ता है।
सो आप जज कीजिए, आप मुझे बताइए कमेंट्स में क्या सोचते हैं आप। जो ओल्ड स्कूल बॉडी बिल्डर्स थे जैसे कि frank zane थे, इनकी जो आप देख रहे हैं मिड सेक्शन और चेस्ट और इनकी जो कितनी कॉन्फिडेंट posing रूटीन है, वो आप ज़्यादा प्रीफर करते हैं या आज के बॉडी बिल्डर्स जैसे न्यूयॉर्क प्रो में आपने देखा था कि जितने बॉडी बिल्डर्स ने कम्पीट किया और कितने लोगों ने उसके ऊपर वीडियो बनाई है और श्योर बताया है कि इन्होंने सिर्फ मैस लाया और कुछ इनके बॉडी में सिमेट्री नहीं थी, ना ही कोई वैस्कुलरिटी दिख रही थी, ना ही कोई कंडीशनिंग दिख रही थी, ना ही मसल इंसर्शंस दिख रहे थे, जो frank zane यहाँ पे दिखा रहे हैं। सो आप मुझे बताना क्या सोचते हैं आप frank zane के बारे में, ओल्ड स्कूल bodybuilding के बारे में और मेरे इस वीडियो के बारे में कि क्या आप मुझसे एग्री करते हैं कि सबसे एस्थेटिक अगर कोई मिस्टर olympia विनर रहा होगा तो frank zane ही होगा। frank zane से भी बहुत ही एस्थेटिक बॉडी बिल्डर्स थे, लेकिन स्पेसिफिकली मैंने ये वीडियो frank zane के ऊपर ही टारगेट किया है ताकि आपको बता सकूं कि मिस्टर olympia जीतने के लिए आपको शेयर साइज़ की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसी physique देखिए, आप वैक्यूम, जो ये वैक्यूम लेके आए, देखिए इनका वेस्ट देखिए, मतलब कितना बढ़िया वेस्ट था इनका। सो आप मुझे बताइए क्या सोचते हैं वीडियो के बारे में। I am Harshal Mudiraj, thank you for watching, signing out.